Hello friend, welcome back my YouTube channel Sandeep technical classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए STATIC GK का डेली क्लासेस लेके आएँगे, जिसमें हम STATIC GK के कित-, कुल कितने पैंतालीस, कुल पैंतालीस टॉपिक को कवर करेंगे। ओके, तो वीडियो को आपको क्या करना है, डेली देखना है। डेली आपको एक वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो STATIC GK जो है आपके रेलवे, एनटीपीसी और रेलवे की सभी एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि रेलवे में STATIC GK बहुत ही अहम रोल निभाता है। तो आपको क्या करना है, हम आपके लिए डेली एक वीडियो अपलोड करेंगे, तो वो आपको देखना है। तो हम आपको टॉपिक दिखा देते हैं, कौन-कौन से टॉपिक आपको हम STATIC GK में कवर कराने वाले हैं। ठीक है, पैंतालीस टॉपिक हैं जिनको हम कवर करने वाले। भारत के प्रमुख मंदिर, भारत के प्रमुख त्यौहार एवं, एवं उत्सव और मेले, वाद्य यंत्र एवं वादक, भारतीय लोक नृत्य एवं कल, कलाकार, जो भारतीय खेल और खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट टॉपिक है राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य और रिजर्व बैंकों के नाम। तो और अगला है भारत की रामसर साइट, महत्वपूर्ण दिवस। इन ऐसे हम देखो आप आपके लिए कितने हैं, कुल पैंतालीस टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, आज का हमारा टॉपिक होगा भारत के प्रमुख मंदिर। भारत के प्रमुख मंदिर जो इम्पोर्टेंट मंदिर हैं, जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, उन मंदिरों को हम कवर करेंगे। ठीक है, तो मंदिर से रिलेटेड आपके लिए कुल, कुल कितनी तीन से चार वीडियो आ सकती हैं। तीन से चार वीडियो आपकी मंदिर से रिलेटेड आ सकती हैं। तो आपको वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना है। चलो हम शुरू करते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो, अ, PDF चाहिए, STATIC GK की PDF चाहिए आपको, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से आप वहाँ से ले सकते हैं। ठीक है, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और STATIC GK की अगर आप PDF खरीदना चाहते हैं तो ये इस नंबर, व्हाट्सएप नंबर ये दिया गया है, इस पे आपको क्या करना है, मैसेज करना है। ठीक है, अब हम क्लास को आगे बढ़ाते हैं। तो भारत के जो प्रमुख मंदिर हैं उनको हम आज कवर करेंगे। भारत के प्रमुख मंदिर हैं उनको तीन शैलियों में बांट रखा है। कितनी शैली हैं? तो भारत की जो तीन, अ, प्रमुख मंदिर हैं उनको तीन शैलियों में बांट रखा है। नागर शैली, नागर शैली जो है उत्तर भारत के मंदिरों को कहा जाता है। तो उत्तर भारत के जितने भी मंदिर हैं किस शैली में है, नागर शैली में मिलेंगे, ये आप देख सकते हो। ठीक है, ये नागर शैली में आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये उत्तर भारत के।
नेक्स्ट है द्रविड़ शैली। तो द्रविड़ शैली जो है दक्षिण भारत के जितने भी आपको मंदिर देखने को मिलेंगे, साउथ इंडियन के जितने भी मंदिर हैं, तो आपसे एग्जाम में पूछा गया कि जो दक्षिण भारत के मंदिर हैं किस शैली में है, तो दक्षिण भारत के जो मंदिर हैं वो द्रविड़ शैली में। आपको ये देख रहा होगा, हम आपको लोकेशन भी दिखाते हैं, ठीक है। तो ये द्रविड़ शैली में साउथ इंडियन के जितने भी मंदिर होंगे ये देखने को मिलेंगे। बेसर शैली, बेसर शैली क्या है? तो जो नागर और द्रविड़ शैली है उन दोनों को मिलाकर बेसर शैली कहा गया। कौन सी? तो बेसर शैली। ये कहाँ? मध्य भारत के मंदिर जो हैं वो बेसर शैली में बने हुए हैं। तो ये आपके कौन से हो जाएंगे? बेसर शैली के। ओके, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो ये तीन शैलियाँ हैं भारत के जो मंदिर हैं उनकी प्रमुख कितनी? तीन शैलियाँ हैं। एक तो नागर शैली, दूसरी द्रविड़ शैली, तीसरी बेसर शैली। नागर शैली मंदिर कहाँ? उत्तर भारत के जितने भी मंदिर होंगे नागर शैली में मिलेंगे। दक्षिण भारत के जितने भी मंदिर होंगे वो कहाँ मिल, कैसे मिलेंगे, किस शैली में? तो आपको द्रविड़ शैली में देखने को मिलेंगे। जो आपके मध्य भारत के मंदिर हैं वो बेसर शैली, नागर और द्रविड़ दोनों का जो मिक्सअप है वो बेसर शैली में आपको देखने के मिलेंगे। तो राज्य हम देखते हैं कि भारत के जितने भी राज्य हैं उनके, उन राज्यों में इम्पोर्टेंट जितने भी मंदिर हैं उनको कवर करने वाले हैं। तो राज्य के प्रमुख मंदिरों को आज हम कवर करने वाले हैं। ओके, तो राज्य के प्रमुख मंदिर हम देखते हैं। सबसे पहले जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट्स आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मंदिर हैं उनको हम कवर करेंगे। बाकी आप क्या करेंगे, वीडियो को पॉज करके आपको अगर ज़रूरत हो तो सारे मंदिर आपको क्या कर लेना, नोट डाउन कर लेना है। हम सिर्फ इम्पोर्टेंट मंदिर को ही कवर करेंगे। वैष्णो माता मंदिर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये कहाँ है? जम्मू और कश्मीर में है, ठीक है। अमरनाथ जी की जो गुफा है ये भी कहाँ है? जम्मू और कश्मीर में। आपसे पूछे अमरनाथ जी की जो गुफा है ये कहाँ है? जम्मू और कश्मीर में हो जाएगा। खीर भवानी मंदिर ये महाराज महाराजा प्रताप सिंह से रिलेटेड है। खीर भवानी मंदिर है ये कहाँ? जम्मू कश्मीर में है। सूर्य मंदिर ये भी इम्पोर्टेंट है। एक तो कोलार का सूर्य मंदिर वो उड़ीसा में है, लेकिन सूर्य मंदिर अगर आपसे पूछे तो ये काम जम्मू कश्मीर में हो जाएगा। ओके, अब हम देखते हैं हिमाचल प्रदेश के। तो हिमाचल प्रदेश के जितने इम्पोर्टेंट मंदिर हैं उनको हम देख लेते हैं। तो माता चिंतामणि पूर्वी देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश में आ जाएगा। ज्वालामुखी ये इम्पोर्टेंट है, ज्वालामुखी मंदिर ये कहाँ? हिमाचल प्रदेश में है, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। संकट मोचन मंदिर ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। बाकी आपको जो इम्पोर्टेंट लगे जो वो आपको क्या करना, वीडियो को पॉज करके आप सारे मंदिर नोट डाउन कर सकते हो। आगे हम लद्दाख के देखते हैं। तो लद्दाख में जो हो जाएगी वो कौन से होंगे? अलची चोस खोर मंदिर। कौन सी? अलची चोस खोर मंदिर कहाँ? लद्दाख में है। लाल मैत्री मंदिर लद्दाख में। तारा मंदिर और माधव मंदिर ये कहाँ आपके लद्दाख में देखने को मिल जाएंगे।
हरियाणा में कौन से हैं? तो हरियाणा में इम्पोर्टेंट है थानेश्वर महादेव का मंदिर, सर्वेश्वर महादेव का मंदिर, दादा बूढ़ा मंदिर। ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। दादा बूढ़ा मंदिर ये कहाँ पर है? तो हरियाणा राज्य में स्थित है। सीता माई मंदिर हरियाणा में है। ओके, द्रौपदी घाट मंदिर हरियाणा। शीतला माता मंदिर इम्पोर्टेंट है। शीतला माता मंदिर ये कहाँ पे है? तो हरियाणा राज्य में स्थित है। भूतों का मंदिर और एटलस मंदिर ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो भूतों का मंदिर और एटलस मंदिर ये भी कहाँ आपके हरियाणा राज्य में स्थित है। आगे बढ़ते हैं हम, अब देखते हैं उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड में कौन-कौन से मंदिर हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि उत्तराखंड तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उत्तराखंड में कौन सा? बद्रीनाथ जी का मंदिर, केदारनाथ, बद्रीनाथ, ये कहाँ? उत्तराखंड। ये बहुत ही फेमस मंदिर हैं, आप सभी को भी पता होएगा। तो बद्रीनाथ और केदारनाथ ये कहाँ? उत्तराखंड हो गया। नीलकंठ महादेव मंदिर उत्तराखंड, चंद्रबदनी मंदिर उत्तराखंड, जागेश्वर मंदिर उत्तराखंड, मनसा देवी इम्पोर्टेंट इस मंदिर, ये इम्पोर्टेंट मंदिर है। मनसा देवी का मंदिर कहाँ है? तो उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नंदा देवी, नैना देवी, तो नंदा देवी और नैना देवी उत्तराखंड में। पुस्ती माता मंदिर ये कहाँ पे है? तो पुस्ती माता का जो मंदिर है ये भी उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ओके, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। पंजाब स्टेट को हम देखते हैं तो पंजाब के जो मुख्य मंदिर हैं वो मुक्तेश्वर मंदिर, दुर्गियाना मंदिर, स्वर्ण मंदिर। तो पंजाब में ये तीन इम्पोर्टेंट मंदिर हैं, आपको तीनों को नोट डाउन कर लेना है। राजस्थान, राजस्थान भी बहुत इम्पोर्टेंट हो जाएगा क्योंकि ब्रह्मा जी का विश्व का एकमात्र जो ब्रह्मा जी का मंदिर है वो कहाँ? राजस्थान के पुष्कर में है। ओके, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो ब्रह्मा जी का मंदिर है ये राजस्थान के पुष्कर में विश्व का एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर है। खाटू श्याम मंदिर ये आप सभी को पता होगा, बहुत ही फेमस मंदिर खाटू श्याम बाबा जी का। जीण माता मंदिर राजस्थान, कैला देवी और बाला जी का मंदिर ये कहाँ आपके राजस्थान में हो जाएगा। करणी माता मंदिर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, अगर जो भी बच्चे राजस्थान से हैं तो राजस्थान के जो ये आपको सारे मंदिर लिख लेने हैं। जो करणी माता मंदिर है ये किस क्यों फेमस है? क्योंकि यहाँ सफ़ेद चूहे पाए जाते हैं, तो करणी माता मंदिर इम्पोर्टेंट है। अगला है उदय मंदिर, उदय मंदिर और ओशियन मंदिर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें एक मंदिर और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, कौन सा? तनोट माता का जो मंदिर है ये बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है। अगला है लक्ष्मण मंदिर, तो लक्ष्मण मंदिर ये कहाँ आपके राजस्थान में स्थित है। ओके, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा।
उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में काशी विश्वनाथ जी का मंदिर बहुत ही इम्पोर्टेंट, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे मंदिर हैं और बहुत फेमस मंदिर हैं। दशा अवतार मेघ घाट मंदिर उत्तर प्रदेश, प्रेम मंदिर मथुरा में, प्रेम मंदिर ये आपके कहाँ, मथुरा उत्तर प्रदेश में हो जाएगा, इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन है। और देखिएगा राम जन्मभूमि अयोध्या, राम जन्मभूमि मंदिर जो कहाँ अयोध्या में स्थित है, ये उत्तर प्रदेश के बहुत इंपॉर्टेंट मंदिर हैं, ये भी आपको देख के जाना है। ओके, अष्टभुजा मंदिर कहाँ है, तो अष्टभुजा मंदिर जो है ये आपके उत्तर प्रदेश में। भरत मिलाप मंदिर उत्तर प्रदेश में, हनुमानगढ़ी अयोध्या, ठीक है। और गोरखनाथ मंदिर जो है ये कहाँ पे है, तो गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर हो जाएगा। भारत माता मंदिर उत्तर प्रदेश में स्थित है। नई दिल्ली के जो प्रमुख मंदिर हैं उनको हम कवर करेंगे। अक्षरधाम कहाँ है, नई दिल्ली में, इम्पोर्टेंट है। लोटस टेम्पल नई दिल्ली, ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। और योग माता मंदिर, ठीक है। इन मंदिर को जो इम्पोर्टेंट मंदिर हैं सिर्फ हम उन मंदिरों को कवर कर रहे हैं, बाकी अगर आपको सारे मंदिर को कवर करना है तो आप वीडियो को पॉज करके सभी मंदिर को आप कवर कर सकते हैं। बिहार चलते हैं तो बिहार में कौन से हो जाएंगे, तो महाबोधि मंदिर इम्पोर्टेंट है। महाबोधि मंदिर कहाँ, बिहार में हो जाएगा। विष्णुपद मंदिर बिहार में। मिथिला शक्तिपीठ इम्पोर्टेंट है, मिथिला शक्तिपीठ मंदिर ये आपके बिहार में हो जाएगा। सुमेरा का सूर्य मंदिर, तो सुमेरा सूर्य मंदिर कहाँ है, आपके बिहार में स्थित है। मध्य प्रदेश, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है मध्य प्रदेश का, तो ओमकारेश्वर मंदिर कहाँ, मध्य प्रदेश में हो जाएगा। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग चतुर्भुज मंदिर कहाँ, तो महाकालेश्वर मंदिर ये मध्य प्रदेश उज्जैन में हो जाएगा। सास बहू मंदिर, अन्नपूर्णा देवी का मंदिर और काल भैरव मंदिर ये कहाँ, मध्य प्रदेश के हो जाएंगे। ओके, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ के प्रमुख मंदिर को हम देख लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ में दंतेश्वरी जी का मंदिर, चंद्रहासिनी जी का मंदिर, बंजारी माता का मंदिर और भोरम देव मंदिर, ये इम्पोर्टेंट कहाँ के, छत्तीसगढ़ के मंदिर हो जाएंगे। झारखंड की ओर चलते हैं तो झारखंड में कौन कौन से मंदिर हैं, हरिहर धाम कहाँ है, तो ये झारखंड में है। हरिहर धाम कहाँ पे हो जाएगा, झारखंड का प्रमुख मंदिर है कौन सा, हरिहर धाम, ठीक है। तपोवन मंदिर झारखंड हो जाएगा, हल्दी घाटी मंदिर झारखंड और देवड़ी मंदिर, कौलेश्वरी मंदिर, ये कहाँ जो हो जाएगा आपके झारखंड के इम्पोर्टेंट मंदिर हैं। तमिलनाडु मीनाक्षी बहुत इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जामों में रेलवे में मीनाक्षी मंदिर बहुत बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। तो मेरा, मेरा जो मीनाक्षी मंदिर है ये शिव और पार्वती को समर्पित है। पांडवों शासकों ने इसका निर्माण करवाया था। बृहदेश्वर मंदिर ये भी इम्पोर्टेंट है। राजा राज चोल मंदिर श्रीपुरम गोल्डन टेम्पल लक्ष्मी चोल शासकों ने बनवाया, ठीक है। महाबलीपुरम मंदिर ये कहाँ? तमिलनाडु में स्थित है। नेल्लई अपार मंदिर तमिलनाडु। रंगनाथ स्वामी इम्पोर्टेंट है, रंगनाथ स्वामी मंदिर ये कहाँ? तमिलनाडु में स्थित है। कर्नाटक के प्रमुख मंदिर हैं धर्मस्थल मंजुनाथेश्वर मंदिर, विट्ठल मंदिर, केदारेश्वर मंदिर और हजारा राम मंदिर। ये कहाँ? कर्नाटक के इम्पोर्टेंट मंदिर है। केरल में पद्मनाभ स्वामी मंदिर, मार्तंड वर्मा, सबरीमाला मंदिर कहाँ? केरल, केरल का, ये भी इम्पोर्टेंट है। सबरीमाला मंदिर कहाँ का? तो केरल का सबरीमाला मंदिर, ये भी रेलवे में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। अटुकल भगवती मंदिर कहाँ है? केरल में। आंध्र प्रदेश को हम देखते हैं तो आंध्र प्रदेश में कौन सा मंदिर हो जाएगा? भगवान वेंकटेश्वर मंदिर, जो श्री कृष्णदेव राय को समर्पित है। तो भगवान वेंकटेश्वर मंदिर आंध्र प्रदेश में। अहोबिलम मंदिर ये भी आंध्र प्रदेश में। कनिकम मन, कनि, कनिकम मंदिर ये कहाँ का हो जाएगा? आंध्र प्रदेश का। पद्मावती अम्मावत, अम्मावारी मंदिर आंध्र प्रदेश का। ओके, अब हम देखते हैं तेलंगाना महाराष्ट्र के जो कुछ मंदिर हैं उनको कवर करते हैं। तो तेलंगाना में कौन से हो जाएंगे? रामज्या मंदिर, संगमेश्वर मंदिर, सालेश्वरम लिंगमैया स्वामी मंदिर और केसरगुट्टा मंदिर, ये तेलंगाना के प्रमुख मंदिर हैं। महाराष्ट्र के कौन से हो जाएंगे? तो साईं बाबा मंदिर महाराष्ट्र, त्र्यंबकेश्वर मंदिर नाना साहेब पेशवा को समर्पित महाराष्ट्र में, सिद्ध विनायक मंदिर बिट्टू और देवाऊ पाटिल को समर्पित, ये कहाँ है? तो महाराष्ट्र में। भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग मंदिर छत्रपति शिवाजी को समर्पित है, ठीक है। तो भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग मंदिर ये कहाँ पे? महाराष्ट्र में है। ओके, गोवा के प्रमुख मंदिर हैं मंगेशी मंदिर, सप्तकोटेश्वर मंदिर, कमा, कामाक्षी मंदिर, ये कहाँ? गोवा में स्थित है। ये इम्पोर्टेंट मंदिर है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। पश्चिम बंगाल में कौन कौन से? काली घाट काली मंदिर, टेम्पल ऑफ वैदिक प्लेटे, प्लेनेटेरियम मंदिर, अग्नि मंदिर, ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। बेलूर मठ मंदिर और विष्णुपुर मंदिर पश्चिम बंगाल के इम्पोर्टेंट मंदिर हैं। गुजरात में सोमनाथ मंदिर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। सोमनाथ मंदिर ये कहाँ का? गुजरात का। सोमनाथ मंदिर बहुत ही इम्पोर्टेंट मंदिर है, ठीक है। द्वारिकाधीश मंदिर गुजरात में, अंबाजी का मंदिर गुजरात, रुक्मणी मंदिर गुजरात और श्यामला मंदिर जी, श्यामला जी का मंदिर जो है ये कहाँ? गुजरात में स्थित है। ये हमने सभी राज्य के इम्पोर्टेंट मंदिर हैं उनको इस वीडियो में कवर किया है, ठीक है।
अब उड़ीसा के मंदिर को और देख लेते हैं। तो उड़ीसा में जो इम्पोर्टेंट है वो कौन मंदिर? जगन्नाथ मंदिर, जो सूर्य मंदिर है, ये कहाँ? उड़ीसा राज्य में स्थित है। जगन्नाथ मंदिर जो सूर्य जो सूर्य मंदिर है कोलार का, ये कहाँ? उड़ीसा में स्थित है। ये आप इमेज में देख पा रहे होंगे। लिंगराज मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर और राजरानी का मंदिर, ये कहाँ? उड़ीसा के इम्पोर्टेंट मंदिर हैं जो आपको नोट डाउन कर लेना है। ठीक है, आपको इमेज में क्लियर दिखाई दे रहे होंगे मंदिर। तो हम क्या करते हैं, वीडियो को आज यहीं पे समाप्त करते हैं और ऐसे डेली के डेली पार्ट वाइज आपको मंदिर के कुल कितने तीन से चार वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। आगे हम टॉपिक सीरियल बाय सीरियल आपको देते जाएंगे, तो आपको वीडियो को देख देखना है और लाइक करना है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.